तो सबसे पहले आप लोगों को इस वर्ट को समझना होगा, यहां पे आप लोगों को आधार इन्रोल्मेंट, आधार करेक्शन, आधार अपडेट करने का वर्ट आप लोगों को यहां पे मिलेगा, इस तरह का फॉर्म आप लोगों को दिखा देगा, यहां पे आप लोग दे details of father mother guardians husband wife किसी का भी आपको details देना है name लिखेंगे आधार नमबर लिखेंगे आपके parents का mother guardian husband wife किसी का भी हो आप यहां पर आधार नमबर लिखेंगे verification type में documents based या introduced based या head of the family based जिसके भी हो आप यहां पर verification भी आपको करना होगा जैसे यहां पर किसी का भी डाकुमेंट्स लगेगा तो इस तरीके से आप इस फॉर्म को फिल अप करेंगे सही तरीके से फिल अप करना होगा जो भी डीटेल्स आप यहां पर फिल अप करेंगे सही तरीके से यहां पर आपको डीटेल्स को डालना होगा एंट्री करना होगा तो यह है आधार और काड डाटा इंट्री वर्क यहां पियांपनों को सम्बंदित एंट्री करने का वर्क आप लोगों को मिलेगा तो आये यह वर्क का आप मिलेगा यह पूरी जानकरी मैं अपनों को दूँगा अपलो प्ल UC practiced में यो अनघॉर्ण का इंडर्मेंट नीयौंद्स करेट्टी locks और देवर्ण करेए यहाँ पर आख इंसा आधार करेंधर का मैं यहाँ पर आपलों को अधार को ढास यहाँ करेंगे और को फिल अपको करना हो खाँ बिलेगा जो भी ऑद्रकार से आपको को किपने चाहिए में एप में आप लेगा JOHN आप लोगोज को सलिक करें लोगा हिंदी इंग्लिश गुजरती कुछ्छ करेंगे मैं इंग्लिश स्लेक्ट करोंगां तो इंग्लिश मुझे यहां पर इसे सलेक्ट पोगा तो जैसे मैं यहां पर लांगोज कु सब्युक्velt सेरेक्ट कर यहाँ पर आने के बाद आप लोगो यह three line आप लोगो दिखाए देगा यहाँ पर देख सकते हैं इस three line पर हम ऐसे click करेंगे अब यहाँ पर आप लोगो option wise आप लोगो देखना होगा क्या क्या है जैसे माय आधार है about UIDAI ecosystem, media and resource, chat and support आप लोगो दिखाए देगा यह option में आप आप लोगो कुछ option को नहीं आप लोगो simple ecosystem जो दिखाए देगा यहाँ पर हम simple click करेंगे दिखे इस चीज को आप ध्यान से देखिएगा ecosystem में जैसे में क्लिक करेंगे यहाँ पर आप लोगो छे option दिखाए देगा इन में से आप लोगो सब से last में training, testing and certification ecosystem आप लोगो दिखा देगा आप लोगो ध्यान से इस चीज को दिखिएगा introduction सबसे पहले आपका training होगा उसके बाद testing होगा उसके बाद आप लोगो certificate प्रोवाइड कराया जाएगा अब यहाँ पे आप लोगो को पूरी information को आप लोगो ध्यान से समझना होगा तो यहाँ पे enrollment supervisor या operator का work आपको म मिलेगा अब आप लोगो को इस work के बारे में समझना है तो आप लोग इस चीज को ध्यान से पढ़िएगा यहाँ पे पूरा details आप लोगो को दे दिया गया है master training, trainers training, TOT, program आपको यहाँ पे रहेगा यह भी आप लोग यहाँ पर सकते हैं orientation, refreshment program of enrolled, main agency, staff, agency staff यहाँ और यहाँ पर अप लोगों को इस तीज को समझना होगा यहाँ पर आप लोगों को agency को open कर सकते हैं enrollment agency यहाँ पर आप लोग open कर सकते हैं यहाँ पर आप लոगों करने का भी आप लोगों आप पे और सद मिलेगा मौका मिलेगा ऑप्रचुणी आप लोगन को यहां पे मिलेगा यह बाद समझ लिए घए गा तो यहां पर देख मेगा ट्रेनि जाट प्रोग्राम कहा रहे यह किस तरह कांश प्रोगरम में यहां पर फुरी इंफेर्मेशन बढ़ सकते हूं तो आप लोगों को यहाँ पे जो भी टेस्ट रहेगा उस टेस्ट का एक नया structure आप लोगों को यहाँ पर प्रोवाइट कराए गया है यहाँ पर कोईशन बैंक आप लोगों को मिलेगा उसको पढ़ कर भी आप इस टेस्ट को पास कर सकते हैं तो अब देखेगा testing policy आप लोगों को यहां पर रहेगा testing and certification enrollment test structure कैसा रहेगा यह सब कुछ आप लोग यहां पर देख सकते हैं आप लोगो training provide कराया जाएगा अब यहां पर देखें यहां पर जो आपका test रहेगा उस test में आप लोगो कुछ fee देना पड़ेगा तो fee क्या रहेगा आप लोगो test fee of rupees 470 rupees आपको देना पड़ेगा including GST अगर test देना चाहते हैं तो उसके लिए आप लोगो fee यहां पर देना पड़ेगा जिसके लिए 235 rupees आपको यहां पर देना पड़ेगा तो इस तरीके से आप यहां पर test देकर भी अच्छा खासा अब यह पूरी information आप लोगो समझ में आ चुका है तो test के लिए आप लोगो कुछ topic यहां पर दे दिया गया है यहां पर आप इसको download कर सकते हैं यह जो भी documents रहेंगे इन documents को आप लोग यहां पर download करके भी आप पढ़ सकते हैं यहां पर अगर हम education की बात करें तो यहां पर देख सकते हैं अब यह बात समझ लीजेगा CLC operator के लिए जो भी आप लोगों का अगर 12th pass है तो आप यहां पर वर्क कर सकते हैं अगर आप अंगनवाडी के वर्कर हैं या आसा के वर्कर हैं तो आप लोगों को 10th pass का certificate है तब भी आप यहां पर वर्क पास सकते हैं तो certificate is mandatory required to perform other enrollment and update अब दिखिए यहां पर आपको आधार enrollment करना है या आधार को update करना है तो आप लोगों को यह certification mandatory है जरूरी है तब ही आप इस वर्क को कर सकते हैं आधार को update करना है आधार को enrollment करना है तो आपको यह certification की आउसकता पड़ेगा इसलिए certificate आपको लेना होगा यह बात आप लोग इतनी बात आप लोग समझ लिजेगा अब यहां पर आपनों को तीन लिंक दिखाए दे रहा है यहां पर देख सकते हैं 123 यह link दिखा दे रहा है तो हम इस पर click करेंगे और ऊके का बटन फे click करेंगे तो जैसम यहां पर click करेंगे अब आप लोग यहां पर देख सकते हैं user ID और पास्टोर्ड आप लोग को मागा गया अब आप लोग को प्लिस भी इंफर्मेशन आप लोग यहां पर पढ़िए गया है कि अगर आपको कोई भी इंफर्मेशन पाना चाहते हैं तो यहां पर आप लोग को देखे सकते हैं किस तरह को सर्टिफिकेट मिलेगा यह सर्टिफिकेट का सैंपल भी आप लोग यहां पर देख सकते हैं सर्टिफिकेट नंबर एजुकेशन क्वालिफिकेट सन्सेकंड लेंगोज इस रिष्टर कोड यह सब कुछ आप लोगों को यहां पर दिखाए देगा इसके बाद अब हमको चले जाना है और और हो टू एपलाई का बटन दिखेगा यहां पर हम क्लिक करेंगे अब क्लिक यहां पर इंग्लिश, मराथी, बेंगोली, कन्नड, उडिया, तामिल, उर्दू, हिंदी, असमेज, गुजराती, मलायालम, पंजावी, तेलेगो किसे भी लेंगोज में आप इसको जान सकते हैं अब यहां पर आप लोग सेंटर डिटेल्स में क्लिक करके सेंटर डिटेल्स को भी सेलेक्ट कर सकते हैं तो इस तरीके से आप यहां पर एपलाई करेंगे और यह जो आदार कार्ड एंटरी वर्क है अपडेट करने का करेक्शन करने का यह वर्क आप लोगों को मिल जाएगा यहां पर आप एजेंसी को भी ओपन कर सकते हैं तो अभी के अभी जाएए और यहां पे आप लोग apply कर दिजिएगा तो इस तरीके से आप यहां पे आधार card data entry work पा कर अच्छे खासा income generate कर सकते हैं यहां पे आप लोगों को सही तरीके से form को fill up करना होगा ध्यान पुर्वक यहां पे form को fill up करना होगा कोई mistake नहीं होनी चाहिए क्योंकि एक government data entry work है अधर card से संबंदित यह data entry work आप लोगों के लिए रहेगा अगर ही वीडियो आपने को पसंद है तो लाइक कर दिजिए और इस चैनल को subscribe कर दिजिएगा अगर आप इस चैनल के लिए नए हैं तो तू फिर मिलते हैं अगले वीडियो में आज के लिए बस इतना है तैंक्यू